सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, डिस्क्रिप्शन मैंने एक लिंक दिया है उस पर आपको क्लिक करना है, जो कि इस वेबसाइट का है I am resizer dot com का, ठीक है। इस पेज में आने के बाद आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप लोगों को देखने को मिलेगा अपलोड इमेज का, सिलेक्ट फाइल्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। आप जो भी सिग्नेचर करे हैं, ठीक है, ब्लैंक पेज में, आप लोगों को उसका एक पिक्चर ले लेना है, मतलब फ़ोटो क्लिक कर लेना है आप लोगों को, और वो आप लोगों को रिसेंट फाइल में यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। डायरेक्टली आप लोगों का गैलरी जो है ओपन हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो उसे आप लोगों को जो है यहाँ से सिंपली सिलेक्ट कर लेना है, या फिर डायरेक्टली कैमरा का यूज़ करके आप लोग डायरेक्टली जो भी सिग्नेचर ब्लैंक पेज में आपने कर रखा है उसका डायरेक्ट पिक्चर जो है आप लोग यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे हमने पहले से क्लिक कर रखा है तो यहाँ पे हम सिंपली सिग्नेचर के ऊपर क्लिक कर देंगे और डन के बटन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो ये अपलोड हो चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हो अपलोड हो चुका है ये। यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे दोस्तों, देखिए यहाँ पे हमारा जो सिग्नेचर है ये अपलोड हो चुका है। और यहाँ पे और नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो आप लोगों को देखने को मिल रहा है इमेज रेजोल्यूशन, यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा है, जिसमें आप लोगों को यहाँ पे विड्थ डालने का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पे हाइट डालने का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, यहाँ पे यूनिट का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करेंगे। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है आ, इंच का, सेंटीमीटर का, एमएम का और पिक्सल का। तो यहाँ पे सेंटीमीटर आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे हम सेंटीमीटर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे विड्थ सेंटीमीटर में जो मांगा गया है सिक्स सेंटीमीटर, हम यहाँ पे सिक्स डाल देंगे, ठीक है। और हाइट जो हमसे मांगा गया है वो टू सेंटीमीटर है, यहाँ पे हम सिंपली टू सेंटीमीटर कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे हम बैक कर देंगे। जेपीजी फॉर्मेट, यहाँ पे आप लोगों को जेपीईजी, पीएनजी, पीडीएफ यहाँ पे दिया गया है, तो यहाँ पे हम जेपीजी, ठीक है, सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे मैक्सिमम फाइल साइज़ का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब इस इमेज को आप कितने साइज़ में कन्वर्ट करना चाहते हो, कितने के बी एम बी का बनाना चाहते हो। तो यहाँ पे हम के बी में बनाना चाहेंगे, यहाँ पे हम सिंपली क्लिक करेंगे, ठीक है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम जैसे कि 10 से 20 के बी के बीच में मांगा गया है तो हम यहाँ पे 15 के बी कर देंगे। और मैं आप लोगों को शुरू से एक बार और दिखा देता हूँ। यहाँ पे इमेज रेजोल्यूशन जो है विड्थ 6 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर हमने हाइट रखा है, सेंटीमीटर यूनिट है आप देख सकते हो, जेपीईजी फॉर्मेट है। और इसके अलावा मैक्सिमम साइज जो है हमने रखा है 15 के बी। अब सिंपली हम ऊपर जाएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो नेक्स्ट डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है, इसी पर हम सिंपली क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये जो है डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे ये डाउनलोड हो चुका है। इसे हम सिंपली ओपन करके देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो सिग्नेचर है ये आप लोग का एग्जैक्टली सिक्स सेंटीमीटर विड्थ का और टू सेंटीमीटर हाइट का ये एग्जैक्टली बन चुका है। अब इसे आप लोग जो है एसएससी की वेबसाइट पे जाके अपलोड कर सकते हो। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा किस प्रकार से आप लोगों को इसे जो है आप पंद्रह के बी का बनाना था या कहें दस से बीस के बी का बनाना था और इसे सिक्स सेंटीमीटर इंटू टू सेंटीमीटर का बनाना था। I hope ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।